गुड मॉर्निंग स्टूडेंट आज ये पार्ट टू है प्रेपोजिशन का। पिछली वीडियो में हमने पढ़ा था प्रेपोजिशन क्या होती है, प्रेपोजिशन का यूज़ किस तरह से होता है और प्रेपोजिशन कितने प्रकार की है। तो पिछली वीडियो में हमने प्रेपोजिशन इन का यूज़ पढ़ा था कि इन का यूज़ किस तरह से किया जाता है। अब हम बात करेंगे एट जो एट प्रेपोजिशन है, इसका यूज़ कहाँ कहाँ पे और किस तरह से किया जाता है। ये क्वेश्चन प्रेपोजिशन ये सभी गवर्नमेंट एग्ज़ाम में पूछे जाते हैं। जैसे अभी पंचायत सहायक का आएगा, उसमें भी इंग्लिश पूछी जाती है। जे जे ओ ए है, उसमें भी इंग्लिश पूछी जाएगी। तो उन सभी में प्रेपोजिशन से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो ये टॉपिक काफ़ी इम्पोर्टेंट रहेंगे, क्योंकि एट इन टू ऑफ़ इनसे काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चन पेपर में आते हैं। तो अब हम बात करेंगे एट का यूज़। इनका यूज़ हमने देखा कि इन एक, इनका यूज़ एक बड़े स्थान के साथ किया जाता है और डिफरेंट डिफरेंट रूल के बारे में पढ़ा। जैसे इन है, इन दिल्ली बिग सिटी के साथ भी क्या यूज़ होता है, इन यूज़ होता है। इसी तरह हमने इनके बहुत सारे रूल पढ़े पिछली वीडियो में। अगर आप उसे देखना चाहते हो तो आप मेरी पिछली वीडियो में देख सकते हैं। आज हम बात करेंगे एट। एट का एट एट का मतलब क्या हुआ? पर, हिंदी में। एट का यूज़ पॉइंट ऑफ़ टाइम के लिए किया जाता है। सबसे, जो सबसे पहले रूल है एट, इसका यूज़ पॉइंट ऑफ़ टाइम के लिए किया जाता है। अब आप बोलोगे पॉइंट ऑफ़ टाइम क्या होता है? पॉइंट, जो पॉइंट ऑफ़ टाइम होता है वो एक निश्चित समय होता है। निश्चित समय का मतलब जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ पे है we left at two o'clock, हम दो बजे गए, ठीक है। तो टू ओ क्लॉक क्या है यहाँ पे? टू ओ क्लॉक यहाँ पे निश्चित समय है, तो इसलिए यहाँ पे क्या यूज़ हुआ? At. He come at midnight, he come या केम एट मिडनाइट, वो यहाँ पे आधी रात को आया, मिडनाइट। तो ये भी निश्चित समय है कि कब आया था, आधी रात को।
तो एट का यूज़ हो गया। और एट का यूज़ दूसरा जो इसका रूल है, निश्चित जगह। निश्चित जगह वेयर समथिंग हैपन जैसे my house is situated at the corner of the street एक निश्चित जगह है। क्या बोल रहा है वो आदमी कि मेरा जो घर है वो कहाँ है? At the corner of the street एक निश्चित जगह बता रहा है कि जो कॉर्नर है उसकी स्ट्रीट में मेरा घर है। नेक्स्ट एग्जाम्पल है I meet her at the airport airport I meet her at the airport मैं उससे एयरपोर्ट में मिला था। तो एक निश्चित जगह की बात वो कर रहा था कि वो उससे कहाँ मिला है, एयरपोर्ट के पास वो उससे मिला था। तो जब भी हम निश्चित जगह की बात करते हैं, तब एट का यूज़ किया जाता है और उस सेंटेंस में हम एट का यूज़ करते हैं। अब और जहाँ पे पॉइंट ऑफ़ टाइम दिया हो, उस सेंटेंस में भी हम एट का यूज़ करते हैं। और इनका यूज़ हम बिग सिटी के साथ करते थे। जो एट है, इसका यूज़ हम स्मॉल प्लेसेस के साथ करते हैं। जो छोटी छोटी जगह होती है, उसके साथ स्मॉल का यूज़ होता है। जैसे for example he lives at Rajgir. अब राजगीर कोई भी छोटा, छोटी सी जगह हो सकती है। तो ये आपके पास क्या हो गया? ये आपके पास एट का यूज़ स्मॉल प्लेस के साथ होता है और इनका यूज़ बिग प्लेस के साथ होता है। जैसे हमने पिछली वीडियो में देखा था कि जो इन है आई लिव इन दिल्ली तो दिल्ली एक बड़ा यानी कि शहर है, बहुत बड़ी जगह है। तो जब हम बड़ी जगह की बात करेंगे तो इन का यूज़ करेंगे, जब हम स्मॉल प्लेस की बात करेंगे तो एट का यूज़ करेंगे। नेक्स्ट इसका रूल है प्राइस। प्राइस, रेट या स्पीड, इसके साथ भी एट का यूज़ किया जाता है। जिन सेंटेंस में आपके पास प्राइस दिया हो, रेट दिया हो या स्पीड की बात की गई हो, उस सेंटेंस में एट का यूज़ होगा। जैसे for example, sugar sale at forty rupees a kilo. तो यहाँ पे क्या बोल रहे हैं, रेट की बात हो रही है कि sugar sale at forty rupees a kilo. ठीक है, कितनी, कितना रेट है शुगर का? फोर्टी रुपीज़, फोर्टी रुपीज़ है। क्लियर हो गया? तो रेट की बात हुई। अब हम बात करेंगे he bought the books at a high price. अब यहाँ पे हाई प्राइस की बात हुई, जहाँ प्राइस की बात हो रही है तो यहाँ पे भी एट का यूज़ करेंगे। नेक्स्ट है I borrow money from him at five percent interest. तो यहाँ पे फाइव परसेंट इंटरेस्ट की बात की जा रही है तो ये भी आपके पास क्या है? रेट, ठीक है, की बात हो रही है। नेक्स्ट आपके पास है the car was running at full speed. अब स्पीड की बात हो रही है सेंटेंस में तो यहाँ पे एट का यूज़ होगा। जब आपके पास नाउन या प्रोनाउन प्राइस में हो या रेट में हो या स्पीड में हो तो आपके पास क्या यूज़ होगा? एट। नेक्स्ट हम बात करेंगे एडजेक्टिव। अब एडजेक्टिव क्या होता है? ठीक है, एडजेक्टिव सबसे पहले तो हम एडजेक्टिव समझते हैं, लेकिन एडजेक्टिव के साथ भी क्या लगता है? एट। अगर सेंटेंस में एडजेक्टिव दिया हो तो आपके पास एट यूज़ होता है। लेकिन अब हम इसे समझते हैं कि एडजेक्टिव होता क्या है। एडजेक्टिव होता है क्रिया विशेषता। जैसे कि क्रिया की विशेषता क्या है, जैसे he is good at English. अब गुड क्या है? क्रिया है, ठीक है। एट इंग्लिश क्या है वो? He is good at English. वो इंग्लिश में क्या है? बहुत अच्छा है। तो ये क्या होती है? क्रिया विशेषता होती है। जैसे for example another, he is run at very fast, तो वो भी उसकी क्रिया विशेषता हुई। क्रिया की जब विशेषता होती है, क्रिया, क्रिया क्या होती है? जो हम काम करते हैं उस में जब लाभ हो या हानि हो, ठीक है, तो वो क्या हुई? क्रिया विशेषता। फिर से मैं समझाती हूँ कि क्रिया विशेषता क्या होती है। क्रिया क्या होती है? क्रिया होती है जब कोई हम काम करते हैं, जैसे मैं पढ़ रही हूँ, ठीक है, मैं पढ़ने में बहुत, जैसे मैंने कहा कि मैं पढ़ने में बहुत अच्छी हूँ, या मैंने कहा राम मैथ में बहुत अच्छा है, तो वो जो क्रिया करता है, क्रिया कर रहा है, उसमें वो क्या है? बहुत अच्छा है, ठीक है। तो यही हुआ, he is good at English. English ये भी काफ़ी टाइम पूछा जाता है कि जो एडजेक्टिव है उसके साथ क्या यूज़ होता है, हमेशा एट यूज़ होता है। जैसे he is good at English, she is poor at mathematics, ठीक है, यहाँ तक आपको क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट हम बात करेंगे एंग्री। अब एंग्री जो वर्ड है, सेंटेंस में अगर एंग्री वर्ड आता है नाउन या प्रोनाउन से पहले, तो आपके पास क्या यूज़ होता है? तो एट का यूज़ होता है। जैसे the old man is angry at his son failure time.
क्लियर हो गया? नेक्स्ट है एम। एम की जब हम बात करते हैं तो उसके साथ भी एट का यूज़ होता है। जैसे the hunter aim at the bird, the hunter aim at the bird. Next है अलार्म्ड एट, भयभीत या चौंकना होना, चौक। तो इसमें आपके पास क्या है? He was alarmed at the bad news. ठीक है, क्लियर हो गया। नेक्स्ट है एनॉयड। एनॉयड क्या होता है? अ पर्सन या नाराज होना, तो इसके साथ भी एट ही यूज होता है। जैसे the class teacher was annoyed dash the cry. ठीक है, तो जो क्लास टीचर थी वो क्या हुई? गुस्सा हो गई, अप्रसन्न हुई। द क्राई कि जो क्लास थी वो चिल्ला रही थी, इसलिए जो टीचर थी वो क्या हो गई? गुस्सा हो गई। तो आपके पास क्या आया? The class teacher was annoyed at the cry. Clear हो गया। नेक्स्ट है अमेज्ड। अमेज्ड के साथ भी एट यूज होता है, चकित होना। जैसे the prince was amazed dash the beauty of princess. अब आपके पास अमेज्ड है तो इसके साथ अगर आपको पता होता है कि जो चकित होते हैं, जैसे चकित होना, अमेज, इसके साथ अग-, अगर आपको पता है कि कौन सी प्रेपोजिशन यूज़ होगी तो आप तो ज़रूर यहाँ पे एट यूज़ करोगे, अदरवाइज़ आप यहाँ पे अपनी मर्जी से कोई भी प्रेपोजिशन यूज़ कर लेंगे और वो पेपर में गलत हो जाएगी। ठीक है, तो आपके पास क्या है? The prince was amazed at the beauty of the princess. वो क्या हुआ? चकित हो गया। फिर है एम्यूज्ड। एम्यूज्ड का मतलब होता है person, amused person. The children were amused at the circus show. जब बच्चों ने सर्कस देखा तो वो बहुत, यानी कि तो क्या हो गए, वो प्रसन्न हो गए। तो इसकी इस सेंटेंस में क्या यूज हुआ? The children were amazed at the circus show. Clear हो गया। सर्कस के शो में बच्चे बहुत खुश हो गए। फिर बिजी, जब बिजी की बात कर रहे हैं तो भी एट का यूज़ होता है। She was busy dash home. अब आप इसके साथ क्या यूज़ करोगे? She is busy at home. अब इसके साथ आप लोग यहाँ पे होम है, अब, अब क्या यूज़ करोगे इसके साथ? ठीक है, तो आपको यहाँ पे आपके पास क्या है? Busy, she is busy at home. Next है नेक्स्ट आपके पास है शोक, ग्रेव एट, ठीक है? जैसे दुख, शोक हो तो उसके साथ भी क्या यूज़ होता है? At. He grieved at the death of his father. Clear हो गया? नेक्स्ट है हिंट। अब आपके पास क्या है? Hint. He was hinted at the during the party. Party time उसने उसे संकेत दिया था। मैड ऑफ, मैड एट, इसके साथ भी एट का यूज़ होता है। और मॉक एट, मजाक, मॉक का मतलब क्या होता है? मजाक, इसके साथ भी एट ही यूज़ होता है। नॉक, नॉक दरवाज़ा खटकाना, खट, उसके साथ भी एट का यूज़ होता है। तो ये प्रेपोजिशन काफ़ी इम्पॉर्टेंट है किसी भी गवर्नमेंट एग्ज़ाम में जिसमें इंग्लिश पूछी जाती है। ठीक है, अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया लाइक तो ज़रूर लाइक और शेयर करें। अगर आपको कुछ पूछना है तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। Thank you, धन्यवाद।